हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखते हैं कुछ डिफरेंट टाइप के अपने POPULATIONS INTERACTION। सबसे फर्स्ट वन है म्यूचुअलिज्म हमारा। तो म्यूचुअलिज्म जो है बेसिकली एक रिलेशनशिप होता है जिसके अंदर दो डिफरेंट जो ऑर्गेनिज्म हैं अलग अलग स्पीशीज़ के, एक बात ध्यान रखिएगा इसमें स्पीशीज़ दोनों अलग अलग होती हैं, तो अलग अलग स्पीशीज़ के ऑर्गेनिज्म होते हैं जो एक दूसरे के लिए बेनिफिट होते हैं, ठीक है, यानी कि बेनिफिशियल होते हैं, दोनों एक दूसरे को हार्म नहीं पहुंचाते, दोनों एक दूसरे को बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये देखिए एक और हमारा इसके अंदर आ जाता है कि म्यूचुअलिज्म के अंदर क्या होता है कि बेनिफिट हो रहा है। तो देखिए आप लोग फर्स्ट यहाँ पे गिवन है कि जो राइजोबियम है इसका एग्जाम्पल अपना गिवन है यहाँ पे कि जो राइजोबियम है ये बेसिकली आप लोगों ने देखा होगा कि लोअर क्लासेस में आपने पढ़ा है कि राइजोबियम कहाँ पे रहते हैं, रूट नोड्यूल्स में रहते हैं। रूट नोड्यूल्स में तो क्या करेंगे, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, ठीक है, और प्लांट क्या करता है, उनको प्रोवाइड करता है शेल्टर। उसके बाद आता है अपना लाइकेन। लाइकेन जो होते हैं बेटा ये क्या होते हैं अपने, लाइकेन्स जो होते हैं बेसिकली ये हिली एरियाज भी होते हैं। These are very sensitive to pollution, specially carbon dioxide और सल्फर डाइऑक्साइड का कंटेंट अगर बढ़ता है तो ये ग्रो नहीं कर पाते हैं, ये डिक्रीज़ हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा टेरेस्ट्रियल के ऊपर बहुत सारे हमारे जैसे इंसेक्ट जो हैं, प्लांट, प्लांट और इंसेक्ट, ठीक है, ये क्या करते हैं, पॉलिनेशन करते हैं, ठीक है, यानी कि जितने भी फ्लावर हैं जिनके अंदर क्या होता है, क्रॉस पॉलिनेशन होता है, उन सब के अंदर बेसिकली ये म्यूचुअलिज्म का एक्ट जो है वो वर्कआउट करता है, ठीक है। अब इसमें आप लोग देखिए ज़रा जो पिक दिखा रखी है इसमें एक ये वाला एग्जाम्पल देखिए, ये जो एग्जाम्पल है ये अपना दिखा रखा है क्रोकोडाइल का। इस क्रोकोडाइल के माउथ के अंदर यहाँ पर एक प्लोवर बर्ड है। ये प्लोवर बर्ड क्या करती है, जब क्रोकोडाइल फ्लैश ईट करता है किसी भी एनिमल का तो इसके टीथ्स के अंदर क्या होता है, फ्लैश, अ, फंस जाता है, अटक जाता है, ठीक है। जैसे हमारे जो प्रीमोलर एंड मोलर टीथ्स होते हैं, हम उनके अंदर कोई भी फूड हम यूज़ करते हैं तो वो उसके अंदर स्टक आउट हो जाता है, ठीक वैसे ही इसके अंदर भी यही होता है, ठीक है। तो फिर क्या होगा, ये बर्ड इसको रिमूव करवाने में हेल्प करता है, ठीक है। आगे देखिए कुछ और एग्जाम्पल हैं। देखो बीज एंड फ्लावर का है, आप लोग देखते हैं हनी बीज जो होती हैं वो फ्लावर्स के ऊपर वॉन्डरिंग करती हैं, तो फ्लावर को क्या करती हैं, वो पॉलिनेशन करवाने में हेल्प करती हैं। दोनों को बेनिफिट है, फ्लावर की पॉलिनेशन होगी, हनी बी, हनी बीज को क्या मिल गया, हनी मिल गया, नेक्टर मिल गया, ठीक है।
अब ये देखिए कितना अच्छा एग्जाम्पल दिखा रखा है हमिंग बर्ड्स का, हाउ ब्यूटीफुल इट इज़। ये देखिए एक बार कि ये बर्ड जो है कैसे अपनी स्मॉल बीक से, पॉइंटेड बीक से यहाँ से कुछ निकाल रही है, कुछ खाने के लिए निकाल रही है, और ये इसको क्या दे रही है इन रिप्लेस, ये इसका पॉलिनेशन करवा रही है, ठीक है। उसके बाद देखिए म्यूचुअलिज्म का जो इंट्रैक्शन है, ठीक है, इसमें दोनों को ही बेनिफिशियल होता है। इसमें एग्जांपल दे रखा है क्लोफिश का और एनिमोल का, लेकिन क्लोफिश और एनिमोन का एग्जांपल कुछ के अकॉर्डिंग ये इसमें नहीं मानते, ठीक है। ये कमेंसलिज्म के अंदर माना जाता है, लेकिन म्यूचुअलिज्म में इसको ज़्यादा जो है यूज़ आउट नहीं करते। नेक्स्ट आता है कमेंसलिज्म, ठीक है। अब देखो मैंने ये कहा था कि ये हमारा जो एग्जाम्पल है ये कमेंसलिज्म में जाता है। रीज़न क्या है कि जो क्लोफिश होती है, ये वाली बड़ी प्यारी सी है, ये इसके अंदर शेल्टर के लिए छुपती है, ठीक है। इसको फूड मिलता है, ये इसमें शेल्टर में रहती है। ये क्या करती है, इसके जो ये आपको दिख रहे हैं ये जो पार्ट्स हैं, these are called as tentacles, ठीक है। इनको हम क्या नाम देते हैं, टेंटिकल्स का हम इनको नाम देते हैं। क्या हो गए, टेंटिकल्स। तो टेंटिकल्स जो होते हैं इसको शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ऐसा प्रॉपर नहीं होता कि ये उसको जो प्रेडेटर जो उसको खाने आता है उसको प्रॉपरली रिमूव कर देती है। कुछ पॉइंट में होता है, लेकिन कमेंसलिज्म में देखते हैं। देखिए कमेंसलिज्म क्या होता है, ये वो रिलेशन होता है जिसके अंदर दो ऑर्गेनिज्म है, एक ऑर्गेनिज्म को बेनिफिट हो रहा है बट दूसरे को कुछ भी इफेक्ट नहीं है, ना उसको प्रॉफिट है ना उसको लॉस है, कुछ नहीं फ़र्क पड़ता उसको, क्या फ़र्क पड़ना है, ठीक है। अब देखिए एग्जांपल देखते हैं, जैसे ट्री है, ट्री के ऊपर ये फ्रॉग है, बेचारा चुप के बैठा हुआ क्या कर रहा है, प्रोटेक्शन ही तो ले रहा है, ट्री के ऊपर क्या इफेक्ट होना, कुछ भी नहीं, ठीक है। अब इस एनिमल के ऊपर देखें, एनिमल के ऊपर क्या हो रहा है, ये जो बर्ड है जिसको हम लोग इग्रेट बोलते हैं, ये इसके ऊपर जा रही हैं, किस लिए, जब ये काओ बफेलो इस ग्रास को ईट करता है तो इस पे से इंसेक्ट उड़ जाते हैं इस तरीके से, ठीक है। इंसेक्ट क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ पर निकलने शुरू होते हैं, इनकी बॉडी के ऊपर आके बैठ रही हैं, तो वो इनका फूड है, ये क्या करेंगे, उसको ईट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर गोल्डन जैकॉल का दिखा रखा है, ये भी अपने आप को जो है इसके अंदर प्रोटेक्ट करके रखते हैं। कमेंसलिज्म का एक और यहाँ पे एग्जांपल देखिए आप लोग, ब्लवर फिश का दिखा रखा है, ट्रीज का दिखा रखा है। ये देखिए कि जो बर्ड्स हैं वो इसके ऊपर बैठ रही हैं, किसके ऊपर, ट्रीज के ऊपर।
क्या कर रही हैं? देख कितने प्यारे से बोल रही है, hey buddy, are you familiar with the term birds of a feather. देखो बर्ड्स क्या करते हैं, वो अपना शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, अपना शेल्टर बनाते हैं, नेस्ट बनाते हैं, ठीक है। नेस्ट किसके ऊपर बना रहे हैं वो? इस ट्री के ऊपर। ट्री पे कुछ इफेक्ट हो रहा है उसका? नहीं हो रहा, लेकिन इनको बेनिफिट क्या हो गया कि they have their own house, इनको अपना पर एक घर मिल रहा है रहने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें एक और यहाँ पर एग्जांपल देखते हैं कमेंसलिज्म का कि ये देखिए जो डियर है हमारा, इसके ऊपर बैठे हुए बर्ड्स किसके लिए कि यहाँ पे जब ये ग्रास को ईट करेगा तो इसके ऊपर से क्या निकलेंगे, रिलीज होंगे इंसेक्ट, ठीक है। उसके अलावा एक और कैटल और इग्रेट का जो अभी हमने किया था, देखिए कितना अच्छा दिख रहा है इसके अंदर कि ये जो इंसेक्ट है इस वाले पिक में थोड़ा सा क्लियर आपको दिख रहा है कि ये देखिए यहाँ पर ये इंसेक्ट इनकी बॉडी के ऊपर लगे हुए हैं और इन इंसेक्ट को ये इग्रेट क्या करेगा, ईट करेगा। भाई भूखा मर रहा है, खाना खाना है इसने, ठीक है। उसके बाद देखिए एक और है हमारा एंटीलोप विद ऑक्सफोर्ड का, ठीक है। ये बर्ड क्या करता है कि जब ये मील खाता है, खाना खा लेता है, तो इसकी बॉडी के ऊपर जो पैरासाइट लगे हुए हैं उनको हटा देता है इसकी बॉडी से, ठीक है। ये देखिए इसके अंदर यहाँ पर जब इसने फूड लिया है तो यहाँ पे जो इंसेक्ट लग गए हैं इसके ईयर्स के ऊपर, फेस के ऊपर, उनको रिमूव करता है, ठीक है। इसको फूड मिल रहा है, ठीक है, हमारे इस छोटे से इंसेक्ट बर्ड को फूड मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे इसको इसका कुछ भी इफेक्ट नहीं आ रहा है। लेकिन ये हमारा एग्जाम्पल किसके अंदर आता है, म्यूचुअलिज्म के अंदर। इसको फूड मिल गया, ठीक है, सॉरी इसको क्या हो गया, इसके अंदर हमारे जो बर्ड, ये जो इग्रेट है, ये छोटा सा बर्ड, ये इसके ऊपर लगे हुए पैरासाइट को खा रहा है, इसको उनसे रिलीफ मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, ये भी कमेंसलिज्म का एक एग्जाम्पल है। ये है हमारी द लार्जेस्ट ब्लू व्हेल, ठीक है। ये है हमारी व्हेल और इस व्हेल के साथ ये छोटी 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 बहुत सारी ये फिशेस हैं जिनको हम लोग बोलते हैं ब्रैंकेल्स, ठीक है। ये फिशेस क्या करती हैं, इसके साथ साथ घूमती, किस लिए घूमती है भाई, जब ये कुछ फूड ईट करती है तो उसके फ्रेगमेंट ऐसे गिर जाते हैं, यानी कि फ्लैश जब ईट कर रही है तो वो गिर जाता है इस तरीके से। ये फिशेस इनको कैच करने की कोशिश करती हैं, इनको ईट करती हैं भाग भाग के, ठीक है। इसको कुछ बेनिफिट हुआ नहीं, इसको तो फूड खाना है, इसने खा लिया, जो बचा खुचा है वो हमारे बाकी एनिमल्स खा रहे हैं इसमें। उसके बाद नेक्स्ट आता है भाई पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म देखो क्या कर रहा है ये, मॉस्किटो काट रहा है, मच्छर ने काटा, बड़ा दर्द होता है, ठीक है। तो इसका मतलब पैरासिटिक जो इंट्रैक्शन होता है इसके अंदर हमारे दो कॉन्सेप्ट आते हैं। वो ऑर्गेनिज्म यानी कि मॉस्किटो हमारी बॉडी से खून सक कर रहा है, ब्लड को सक कर रहा है, this is called as parasite. किसकी बॉडी से सक करा? हमारी बॉडी से। हमारी बॉडी मतलब कि ह्यूमन की बॉडी से। तो ह्यूमन क्या हो गया? होस्ट हो गया। और पैरासाइट क्या हो गया यहाँ पे हमारा? मॉस्किटो। वो ऑर्गेनिज्म जो दूसरे ऑर्गेनिज्म से, दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से फूड लेता है उसको बोला जाता है पैरासाइट, और जिससे फूड लेता है उसको बोला जाता है होस्ट। आगे देखिए इसके एग्जाम्पल्स। अब इसमें देखिए यहाँ पर ये एक प्लांट का नाम दे रखा है, एपिफाइट्स हैं। एपिफाइट्स क्या होते हैं? ये प्लांट्स दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं, ठीक है, बट ये टोटली पैरासाइट नहीं होते। रीज़न कि ये जो प्लांट्स होते हैं ये सिर्फ सपोर्ट के लिए इसके ऊपर ग्रो कर रहे हैं, ये इसका कुछ भी फूड वगैरह यूज़ नहीं करते। इनके अंदर हैंगिंग रूट्स होती हैं जिनसे ये वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, अपना फूड खुद प्रिपेयर करती हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा ये, ये आ जाएगा हमारा एक और एग्जाम्पल है अपना म्यूचुअलिज्म का। म्यूचुअलिज्म का देखिए आप लोगों ने लोअर क्लासेस के अंदर पढ़ा हुआ है राइजोबियम का, कि रूट नॉड्यूल्स में रहते हैं, ठीक है, और हेल्प करते हैं किसके अंदर, उस प्लांट की। बेसिकली प्लांट को ये क्या प्रोवाइड करते हैं, नाइट्रेट्स प्रोवाइड करते हैं। नाइट्रोजन को अब्जॉर्ब किया एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को, उसको अमोनिया के प्रोडक्ट्स के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं, और जो बैक्टीरिया उसको क्या मिल रहा है यहाँ पे, शेल्टर मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा प्रीडेशन। प्रीडेशन जो होता है इसके अंदर बेसिकली एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को ईट कर लेता है, ठीक है। प्रीडेशन में क्या करेगा, एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को ईट कर लेता है। पैरासिटिज्म में क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से फूड लेता है। ये इन दोनों के अंदर डिफरेंस होता है, ठीक है। अब हम लोग एग्जाम्पल्स देखते हैं इनके अलग-अलग। इसके अंदर देखिए प्रेडेटर प्रे का रिलेशनशिप, ठीक है। प्रेडेटर प्रे के अंदर हम लोग वही दो वर्ड्स यहाँ पे दोबारा देखेंगे। प्रेडेटर जो हंट करता है, फूड को कंज्यूम करता है, प्रे जिसको कि ये खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी एग्जाम्पल्स दिख रही हैं। ये देखिए, ये सारे क्या हैं हमारे प्रेडेटर हैं जो फूड ईट करेंगे। ये वो एग्जाम्पल्स हैं जिनको कि ये ईट करती हैं। ये इम्पॉर्टेंट होता है हमारे एनवायरनमेंट में क्योंकि ये पॉपुलेशन जो ओवर पॉपुलेशन उसको कंट्रोल करने में हेल्प करता है।
अब एक जो प्रेडेटर है वो प्रे भी तो हो सकता है, कैसे? ये देखिए, ये जो हॉर्न लिजार्ड है जब ये किसी आंट को ईट करती है, यानी कि एक छोटी सी चींटी को ईट करती है, तो ये आंट क्या होगी, इसकी प्रे होगी, और ये हो गया हमारा प्रीडेटर, ठीक है। बट व्हाट हैपन, जब ये जो बर्ड है हॉर्न लिजार्ड को ईट जब करती है, ठीक है, ये किसी बर्ड ने ईट कर लिया, किसी स्नेक ने ईट कर लिया, तो ये प्रेडेटर इनका खाना बन गई। That's the word, the predator becomes the prey, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कि छोटी सी फूड चेन दिखा रखी है। ग्रास को किसने खाया? इंसेक्ट ने। इंसेक्ट को किसने खाया? फ्रॉग ने। फ्रॉग को किसने खाया? हॉक ने। इसका मतलब यहाँ पर ये भी प्रीडेटर है, ये भी प्रीडेटर है, और हमारा इंसेक्ट भी प्रीडेटर है। इंसेक्ट किसके ऊपर प्रीडेटर है? ग्रास के ऊपर। फ्रॉग किसका प्रीडेटर हो गया? इंसेक्ट का। हॉक किसका प्रीडेटर हो गया? फ्रॉग का। यानी कि जो प्रेडेटर प्रे रिलेशनशिप है वो एक फूड चेन के अकॉर्डिंग आती है। अब ज़रूरी तो नहीं है कि हर बार ये खाए जाएं, ये अपने आप को प्रोटेक्ट भी करते हैं। ये देखिए, इसमें आपको दिख रहा है कि बैक में ग्रीन कलर का स्नेक है, बैकग्राउंड भी ग्रीन कलर का है। इसका मतलब क्या हुआ? व्हाट डज रिफ्लेक्टिंग, कि ये इसके साथ मिमिक्री कर रहा है। कुछ और देखिए एग्जांपल्स, लक वाइज अपना जो कैमलियन है जिसको सिंपली हम ग्रीड बोलते हैं, ये कलर चेंज कर रहा है। तो कुछ प्रेडेटर अपना अडेप्टेशन करता है, प्रेडेटर जिसको फूड ईट करने के लिए, जैसे चीता है बहुत फास्ट रन करता है अपने प्रे को कैच करने के लिए, ठीक है। प्रेडेटर के कुछ और अडेप्टेशन होते हैं कि वो कुछ पर्टिकुलर पॉइजन्स रिलीज़ करते हैं जिससे कि उनके प्रे उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएं। नाइट के टाइम पे हंट करते हैं, यानी कि मोस्टली हम आप लोगों ने देखा होगा नाइट टाइम पे अपने जो बैट्स हैं, चमगादड़ हम जिनको बोलते हैं, वो नाइट टाइम पे जो है अपने फूड को हंट करते हैं ईजिली, ठीक है। वो उनकी वेव्स के थ्रू उनको कैच आउट कर लेते हैं। ये अडेप्टेशन है। जैसे बर्ड्स का दिखा रखा है कि बर्ड्स के अडेप्टेशन अपने प्रे को पकड़ने के लिए उनकी आई साइट जो होती है बड़ी शार्प होती है, बीक बड़े शार्प होते हैं, और उनके जो क्लॉज होते हैं यानी कि जो पंजे होते हैं वो बड़े बड़े पैने होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कॉमाफ्लिक। कॉमाफ्लिक अभी आपको मैंने बताया था बैकग्राउंड के साथ मिमिक्री करना। अब यहाँ पे जो इंसेक्ट है पीछे का बैकग्राउंड सेम है तो पता नहीं चल पाएगा। उसके बाद वेनम यानी कि जहर, सांप को जब हम पकड़ते तो वो डस लेता है, तो वो उसका एक प्रोटेक्शन है जो अपने आप को बचाने के लिए वो करता है, ठीक है।
अब ये देखिए अलग अलग एडेप्टेशन दिखा रखे हैं यहाँ पे, इनको हम लोग कॉमोफ्लेग, स्पीड वगैरह का नाम इसमें दे रखा है, ठीक है, वेनम का नाम दे रखा है। ये बड़ा अलग सा दिख रहा है, एक छोटा सा आप देखें, ठीक है, इसमें क्या दिख रहा है कि ये आइस सी बनी हुई है। अब इनको एक एक करके देखते हैं। ये देखिए अलग अलग हैं, पॉइजन रिलीज़ करेंगे, मिमिक्री करेंगे, विजुअल डिटेक्शन करेंगे, केमिकल डिफेंस करेंगे, ऑफेंसिव वेपन्स उनके पास होते हैं, कॉमा फ्लेक करेंगे, साइज़ का मैटर करता है। अब ये देखिए पॉइजन जो है ये रिलीज़ करते हैं अलग अलग, जैसे फ्रॉग्स हैं, बटरफ्लाइज हैं, कुछ प्लांट्स होते हैं अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब प्लांट्स के अंदर जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि आग का जो प्लांट होता है, ठीक है, ये जिसको हम लोग बोलते हैं कैलोट्रॉपिस आक्टा हम जिसको बोलते हैं, ये क्या करता है, इसमें देखो एक वाइट कलर का बॉल से निकल, उसको हम हबू बोलते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है कि वो रियली उसके अंदर से बहुत ही इरिटेटिंग सी, पंजेंट सी, गंदी सी स्मेल आती है। तो कोई भी बर्ड जो, कोई भी एनिमल जो होता है उसकी तरफ अट्रैक्ट ही नहीं होता कि वो उसको ईट कर ले, ठीक है। उसके बाद देखिए विजुअल डिपिक्शन, अब यहाँ पर जो उनकी बॉडी है उसके ऊपर ऐसे निशान होते हैं कि जैसा लगता है कि उसकी आँखें बनी हुई हैं। तो वो जो मोथ है उसकी बॉडी जो आउल है वो आउल से रिजेंबल करती है मोथ, तो कोई इसको खाएगा नहीं बेचारी को। कॉमा फेक का मतलब कि बैकग्राउंड के साथ मिमिक करेंगे, ठीक है। साइज़ देखें यहाँ पे, जैसे एलिफेंट का साइज़ बहुत ज़्यादा है और अगर प्रे का साइज़ छोटा है तो हो सकता है कि वो उसके कंट्रोल में ना भी आए। ऑफेंसिव वेपन, ये देखिए बारहसिंगा का कितना अच्छा दिखा रखा है, इनके अलग अलग ऑर्गेनिज्म का, किसी का टीथ हो सकते हैं, किसी के एंथर यानी कि सींग हो सकते हैं, किसी के क्लॉज हो सकते हैं। उसके बाद आता है भाई पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म देखिए अब इसमें आपको मैं दिखाती हूँ, ये है हमारे पेट का कीड़ा द एस्केरिस, ठीक है, हमारे पेट के अंदर घुसा हुआ है। ये देखिए ये मच्छर ऊपर से काट रहा है हम लोगों को, ठीक है। तो ये अलग-अलग पैरासाइट होते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप के पैरासाइट हैं जो पैरासाइट बॉडी के ऊपर होते हैं, अंदर नहीं घुस रहे, ऊपर हैं। इनको हम लोग किसका नाम देते हैं, एक्टो पैरासाइट का। ये देखिए यहाँ पे वो पैरासाइट हैं जो बॉडी के अंदर घुस गए हैं, जैसे कि लिवर फ्लूक है, टेप वॉर्म है, मलेरियल पैरासाइट है, इनकी मलेरिया जिससे कॉज होता है, तो वो पैरासाइट जो बॉडी के अंदर रहते हैं they are called as endo parasite. जो बॉडी के बाहर रहते हैं उनको बोला जाता है एक्टो पैरासाइट, ठीक है। ये देखिए पैरासाइट के अलग अलग दिखा रखा है इंट्रैक्शन, वही सेम एक्टो और एंडो पैरासाइट का। ये है कस्कुटा अमरबेला, आपने देखी होगी, ये क्या करती है, दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करती है, तो ये भी एक्टो पैरासाइट का एग्जाम्पल है।
ऐसे ही कुछ और हम प्लांट्स देखते हैं। ये देखिए इंसेक्टिवोरस प्लांट है। ये इंसेक्टिवोरस प्लांट इंसेक्ट को ईट करते हैं क्योंकि इनके अंदर नाइट्रोजन की डिफिशियंसी होती है। ठीक है, तो जैसे ही इंसेक्ट यहाँ पे आया उसको क्लोज कर लेंगे। ठीक है, यानी कि जैसे ही इंसेक्ट इसके ऊपर आके यहाँ पर बैठेगा इस पॉइंट पर, ये क्लोज कर लेंगे और उसको ईट कर लेंगे। किसके लिए? अपने नाइट्रोजन की डिफिशियंसी को दूर करने के लिए। ये देखिए हमारा ये वर्ल्ड एक प्लांट का नाम दे रखा है कॉपस फ्लावर। ये फ्लावर दिखने में बहुत ही सुंदर है लेकिन उतना ही बेकार है। क्या करता है ये कि इसकी सराउंडिंग में यहाँ पर जितने भी ये आपको दूसरे प्लांट्स दिख रहे हैं, इसकी रूट्स क्या होती है, नीचे नीचे ग्रो कर जाती है और इन सबका जो नरिशमेंट है, जो उनको ग्रोथ को लिए चाहिए, जो उनको ग्रोथ के लिए एसेंशियल होता है, उसको सक करना शुरू कर देता है ये। ठीक है, उसके बाद ये एक येलो लेटर फ्लावर है। ठीक है, ये फ्लावर भी देखो कितना अच्छा लग रहा है। इसका भी यही होता है कि नेबरिंग प्लांट्स उनके न्यूट्रिएंट्स को स्टील कर लेता है, चुरा लेता है, चोरी करते हैं दोनों के दोनों। ये एक और एग्जाम्पल है यहाँ पे हमारा, स्टेम सक्कर बोलते हैं इसको, थम्बर्स स्टेम सक्कर। ये क्या करता है कि देखो प्लांट की स्टेम के ऊपर इस तरीके से ग्रो करता है। ठीक है, क्योंकि इसके पास खुद की रूट्स नहीं है तो इसके ऊपर ही अंदर गड़ जाएगा बिल्कुल, इसके जो जाइलम फ्लोएम होता है न्यूट्रिशन के लिए उसको सक कर लेगा, निकाल लेगा बिल्कुल बुरी तरीके से, और अपने सीड बनाएगा ताकि वो सीड जो है वो डिस्पर्स हो जाए और दूसरे प्लांट, दूसरे प्लांट्स के ऊपर भी इजीली वो ग्रो कर सके। ये देखिए कौन सा प्लांट है, the world largest plant Rafflesia. ठीक है, इसमें आप लोग देखें तो ये वाला जो पोर्शन है, इस पोर्शन में थोड़ा डेप्थ होती है इसके अंदर, तो इंसेक्ट यहाँ पे अंदर जाएगा, इसके जो हॉर्न लाइक स्ट्रक्चर है कांटे जैसे बनी, इसमें अटक जाएगा। ये फ्लावर क्या कर जाएगा, अपने आप को क्लोज कर लेगा। जैसे ही ये क्लोज होगा इंसेक्ट इसके अंदर और उसका न्यूट्रिशन कहाँ चला जाएगा, इसके पास चला जाएगा। That's all about the different type of nutritions जो हम लोगों ने बेसिकली अपने स्टडी किए हैं। ठीक है, okay then meet you again, bye my dear students.